हैलो फ्रेंड वेलकम टेन अन्दर वीड़ आप स्टाउक मार्केट आज हम डिस्क्स करने वाले आई-सी-ए-सी बैंक लिमिडेट के बारे में इस्टाउक इसका प्राइबिट सेक्टर बैंक इन इंद्या आज फोरा डाउन है 2% के करियो इसका जो प्राइस है 703 है हाला कि इसका 52 इट साइ 735 है जो स्टाउक ने दो दिन पहले ही आचिप किया है तब स्टाउक के ऊपर सभी बुलिस्ते हैं बैंक निफ्टी में तोड़ा सेल आने के करनों स्टाउक 700 करियो आ चुका है और यह इस प्राइस में भी आगर आप एक लॉंग टरम इंवेस्ट पर तो बहुत अच्छा रिटन मिल सकता है अगर इस प्राइस के 52 इस लोग को देगे 349 इस प्राइस के अल्मोस्ट डॉबल रिटन दिया यानि 100% रिटन स्टाउक ने दिया मार्केट का 4,88,000 करोर है यानि अल्मोस्ट फाइब लाक करोर के आज पास का मार्केट क्याब है अगर इसका PE देखे तो PE 24.38 सेक्टर पी 31.89 इसका जो PE है सिमिलर आज HDFC बैंक है एक्सिस बैंक का थोड़ा ऊपर है तो यह जो तीन बैंक है इनका PE रेशियो बहुत ही अट्रॉक्टिब जोन पे अगर इस पर्टिकुलर स्टाउक है सब से पहले कुछ टेखनिकल्स को दे आए नियार अबाउट 5% इन दा लास्ट टू दे जिसलिए स्टाउक का जो RSI and MFI स्कोर आता है 53.3 and 47.3 आता है जो के स्टाउक को यह दर्श आता है कि यह स्टाउक इस नाट ओभरबड 70 को बर ओबर 30 के निक चे स्टाउक हो जाता है ओवर सो बोध इस पारामेटर स्टाम स स्टाउक कही ही ओबर बहुत नहीं है आने वाले टाइम में भी ऊपर की तरब जा सकता है अगर इसका रिटरन देखें सो वान युकर रिटरन नेगेटिव है क्योंकि लास्ट कुछ दिनों में स्टाउक 5% करेक्ट हुआ है बट अगर आप इस पर्टिकलर स्टाउक के सिक् आप कोई भी बाइ कर सकतो कोटा का अप्राइस तो रहा बार गया है अगर क्रेक्ट्षन में आपको मिलता है इस में भी इंवेस्ट कर सकतो आप SBI में भी इंवेस्ट कर सकतो पट ICICI bank is also very good सारे banks ही बहुत अच्छे लगते हैं मुझे stock का जो 50 day and 30 day simple and expression moving average जिवो 700 and 710 के करीब है now अगर expression moving average देका 714 and 698 so stock ने अपने 20 day and 30 day simple moving average जिन expression moving average को तो बीट किया जो थोड़ा stock के लिए खड़ाब होता है pattern खड़ाब करते है बट 50 day का जो support है वो 700 and 690 इसलिए मैं कहरा आता है अगर इसको ये break करता है तो ये 680, 660 तक जा सकता है क्योंको जो 100 day simple and expression moving average 100 day का वह वो नियर अबूट 670 के करीब है so 680 तक तो ये stock बहुत आसनी से गिर सकता है देन 670 को अगर ये break करता है तो उसके भी नीचे 650 तक जा सकता है बट 700 is a very strong support 100 day simple and expression moving average support 670 ये भी बहुत strong support market में जो correction है बहुत correction आ सकता है आने वाले time में बट long time investor आपको panic करने के ज़रूर नहीं अगर आपने इसको 730 के करीब भी खरीदा है तो आसनी से hold कीजिए panic में आप इसको sell मत कीजिए क्योंकि long term horizon में ये आपको profit देगा short term में तो definitely आपको stick stop loss के साथ इसको trail करना पड़ेगा अगर stock 714 को break करके 720 को उपर sustain करता है so then इसमें bullish indication आ जाएगा कि ताब ये stock जो है अपने सारे simple and expression moving है आप इसको ऊपर trade करेगा जो एक बहुत अच्छा indication होता है at that moment 700 is the very weak support 70 is the next support but for the short term people 700 is a very strong support for you but उसी के बहुत करीब ये stock है अगर आप एक trader हो तो 690 का stop loss लगा कि आप इस price पे भी stock को buy कर सकतो 690 is a very strict stop loss for this particular stock and अगर आपको इसको short करना है तो 720 के नीचे या फिर 714 is the very big stop loss for you आलाके मैं इस ताइर के stock में तो trading करने का सलाह नहीं देता इस ता pure investment kind of stock अब अगर इस particular company काम fundamental को देखे सो fundamental में सबसी important जो चीज हो होता है capital advocacy ratio अगर capital advocacy ratio देखे सो 19.51 है अगर इस particular company काम कासा रेशियो को देखे सो compared to all this company other banks 40 के उपर का कासा रेशियो भी इसका है अगर आप इसका market cap देखे 5 लाग करों का असपास है HDFC का जो market cap है almost 9 लाग करों का अरपास है and Kotak का जो market cap है वो 4 लाग करों का असपास है यानि Kotak and ICIC bank हमेशा सी competition होता है एक टाइम Kotak Bank the bank ICIC bank को उपर चला गया था पर सड़नली ICIC bank ने में अच्छा कासा भाइंग हमने देखा है PE ratio वाई से यह सबसे attractive है HDFC से भी थोड़ा cheap valuation पे access से भी cheap है Kotak का तो 40 चला गया है जो इससे बहुत expensive बनाता है अगर इसका result देखा तो result उतने बुड़े नहीं है अगर कितना correction होता है तो every correction is a very good zone for you to invest and buy this particular stock and hold it for a longer period अगर इसका result देखा तो 23,000 कड़र के उपर का revenue है financing profit जो है वो negative है क्योंकि इनका expenses ज्यादा है profit tax 6,679 करोड जो के last quarter में 7,000 करोड था profit जो है net profit 74747 जो है last quarter में 4886 है यानि net profit जो है company December quarter थोड़ा correct है लेकिन result खराब हम नहीं कहा सकते क्योंकि यहीं इनका average result होते है now जो इस particular stock का next चीज़ है सबसे important वह शेर holding pattern क्यों यह stock मेरा favorite है आपको पता चलेगा क्योंकि इसका जो FII holding है 48.0 थी है DII holding 41.70 और public holding 10.0 थी यानि प्रोमरास का पास कोई holding ही नहीं है जितना यह stock बारेगा सीधा benefit किसको मिलेगा retail investor को मिलेगा DII, FI DII, FI में ज़्यादा तार insurance and mutual fund company retail investor वो mutual fund के तो इन्वेस्ट करना जादा पसंग करते है एक सा large cap company और इसका जो horizon वो longer होता है वो इन्वेस्टेर इसको इन्वेस्टेर करते है जो long term के लिए इस पे इन्वेस्टेर है minimum 5-10-10-20 years इसलिए यह stock मेरा favorite है प्रोमोटर्स को कोई benefit नहीं मिलता stock अगर ऊपर की तरफ जाए then promoter holding is very good so यह था ICICI bank को लेकर मेरा एक horizon मेरा एक outlook पिछले दिन मैं XCIS bank को लेकर वीडियो मना दो so ICICI, XCIS, HDF, सारे banks यह बहुत ही favorites मेरे banks है अगर आपको banking में इन्वेस्ट करना है आपका पास 1,00,00 रुपीज बे आप इन 3 bank या फिर SBI को लेकर 4 banks में आप equally invest कर सकते हो आपको अच्छा कासर return मिलेगा और long term में आप गेनरी होंगे वीडियो इंफर्मेटिव अच्छा लगे चैनल को प्लीज लाइक कीजिए आप सब्सक्राइब कीजिए आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मोटिवेशन नहीं मिलता एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताके नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे see you in the next video guys till then good bye